स्वागत है आप सभी का Manoj study centre YouTube channel पे। गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते, जय हिंद, वंदे मातरम। देखिए पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, ऋण मुक्त में कौन समास होगा, है ना। यहाँ पर देखिए आपको बताना है ऋण मुक्त में कौन सा समास होगा, यानी ऋण से मुक्त है। ऋण मुक्त का समास विग्रह क्या होगा, ऋण से मुक्त। इसका मतलब यहाँ पर आपका अपादान होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर जाएगा अपादान तत्पुरुष समास, यानी राइट आंसर आपका बी नंबर आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, चलिए यहाँ पर देखिए जवाब देना है, भला मानस में कौन सा समास है। देखिए यहाँ पर आपको बताना है भला मानस में कौन सा समास होगा। तो भला मानस में, ये भी प्रश्न देखिए हमने कई बार कराया है, है ना। यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा यहाँ पर कर्मधारय होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका, ए नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा कर्मधारय समास। भला मानस, इसका समास विग्रह क्या होगा, भला मानस, भला का मतलब अच्छा होता है, मानस का मतलब मनुष्य होता है, और कर्मधारय समास का उत्तर पद प्रधान होता है, और दोनों पद यानी पूर्व और उत्तर पद के मध्य विशेषण विशेष से उपमेय उपमान का संबंध भी आपका पाया जाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा कर्मधारय समास, ए नंबर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए हमसे पूछा गया है, दिए गए विकल्पों में से केहरी शब्द का समानार्थी शब्द यहाँ पर कौन सा होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन में जवाब देना है, केहरी शब्द का आशय क्या होता है। देखिए केहरी शब्द का देखिए समानार्थी आपको बताना है, तो केहरी शब्द का मतलब होता है क्या होता है, केसरी होता है, ठीक है ना, केसरी होता है। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पर आपका आंसर, हाँ देखिए क्वेश्चन नंबर तीन में जवाब देना है, केहरी शब्द का समानार्थी इसमें कौन सा है। देखिए केहरी शब्द का मतलब होता है सिंह, और समानार्थी क्या होगा, केसरी होगा, केसरी मतलब शेर होता है। तो विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका, बी नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। कमल का देखिए इसमें बताना है पर्यायवाची कौन सा नहीं है। अगर हम बात करते हैं कमल का, इसमें पर्यायवाची कौन सा नहीं है, तो यहाँ पर जो आपका जलद लिखा हुआ है ना, ये आपका कमल का पर्यायवाची नहीं है। तो फिर आप कहेंगे जलद किसका पर्यायवाची होता है, ये आपका होता है बादल का। ये किसका है, बादल का पर्यायवाची है। बाकी आपके कमल के पंकज भी होता है, पद भी होता है, राजीव भी होता है, यानी विकल्प आपके ए और बी सी तीनों सही है, जलद नहीं होगा यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए आपको बताना है आविर्भाव शब्द का विलोमार्थी क्या होगा। देखिए यहाँ पर आपको बताना है आविर्भाव शब्द का विलोमार्थी क्या होगा, विलोम बताना है कुल मिला के। तो पांच नंबर का आपका हो जाएगा यहाँ पर आविर्भाव का क्या होता है, तिरोभाव होता है। विकल्प नंबर यहाँ पर आपका सी नंबर बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए हमसे पूछा गया है, दिए गए विकल्पों में से कृपण का विरोधार्थी शब्द क्या होगा। तो अगर हम कृपण की बात करते हैं, कृपण का विरोधार्थी शब्द क्या होता है, उदार होता है। कई बार पेपर में पूछा गया है। यहाँ पर विकल्प नंबर क्या होगा, बी नंबर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए हमसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शब्द तद्भव नहीं है। देखिए यहाँ पर आपको बताना है कौन सा ऐसा एक शब्द है जो तद्भव नहीं है। तस्कर, पत्ता, हाथ, अंधेरा, ये आपके विकल्प दिए गए। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तस्कर, तस्कर हमारा क्या है, ये हमारा तद्भव नहीं है। तस्कर हमारा तद्भव नहीं है, जबकि ये तत्सम है। आपके जो पत्ता है, हाथ है, अंधेरा है, ये सब आपके तद्भव हैं। तो विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा, ए नंबर वाला सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है। देखिए तत्सम से फिर प्रश्न एक पूछ लिया गया है, तो तत्सम यहाँ पर आंसर क्या होगा? यहाँ पर देखिए तत्सम पूछा गया, बहु जोग ब्याह, ये तो आपके तत्सम नहीं है। यहाँ पर तत्सम पूछा गया, तत्सम आपका होगा ससुर होगा, ससुर लिखा जाता है। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? ए नंबर वाला राइट आंसर आपका हो जाएगा। देखिए ससुर शब्द संस्कृत का शब्द है, यही इसका आंसर होगा। इसका तद्भव क्या होता है? इसका तद्भव होता है ससुर होता है, याद रखेंगे इसका तद्भव क्या होता है? ससुर होता है। तथैव का संधि विच्छेद क्या होगा? देखिए तथैव का आपको बताना है संधि विच्छेद क्या होगा, तो तथैव का होगा आपका तथा प्लस अयो, तथा प्लस अयो बराबर क्या होता है? तथैव होता है, है ना। यहाँ पर तथैव, तो विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर आपका हो जाएगा। इसमें वृद्धि स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए आपको बताना निम्नलिखित संधि विच्छेद की संधि क्या होगी। यहाँ पर देखिए आपको बताना है संधि विच्छेद की, देखिए संधि क्या होगी, जल प्लस ओद ये लिखा हुआ है, तो जल प्लस ओद बराबर क्या होगा? यहाँ पर आपका हो जाएगा जलौद हो जाएगा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका? डी नंबर बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ग्यारह नंबर में आपको जवाब देना है, सही विकल्प का चयन करिए और जो वाक्यांशों के लिए एक शब्द है। यहाँ पर देखिए आपको बताना है एक शब्द है, तो यहाँ पर आपको देखिए आदि से अंत तक कई बार पूछा गया है, आदि से अंत तक, इसके लिए एक शब्द आपका क्या होगा? आद्योपांत होगा, याद रखेंगे आद्योपांत होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर बी नंबर आपका हो जाएगा, कई बार पूछा गया है। आगे हम बढ़ते हैं, आदोपांत होगा। देवताओं का उपवन, इसके लिए देखिए आपको बताना है देवताओं का उपवन के लिए एक शब्द आपका क्या होगा? यहाँ पर आपका हो जाएगा नंदन कानन होगा, याद रखेंगे नंदन कानन होगा। यहाँ पर विकल्प नंबर ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आग का अंधा गांठ का पूरा लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा? अगर हम बात करते हैं ये लोकोक्ति की बात करते हैं, आग का अंधा गांठ का पूरा, इस लोकोक्ति का सही अर्थ होता है मूर्ख धनी, मूर्ख है ना, तो यहाँ पर आपका क्या होगा? मूर्ख धनी होता है। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? बी नंबर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अंगूठी का नगीना, देखिए यहाँ पर आपको बताना है अंगूठी का नगीना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, है ना। अंगूठी का नगीना इस मुहावरे का मतलब होता है आपका सुंदर और सजीला होता है, याद रखेंगे सुंदर और सजीला होता है। विकल्प नंबर यहाँ पर बी नंबर आपका हो जाएगा। मैं आपकी श्रद्धा करता हूँ, इसमें आपको देखिए शुद्ध वाक्य बताना है, तो यहाँ पर आपको बताना है क्या होगा, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर बताइए क्या होगा, है ना। यहाँ पर शुद्ध पूछा गया है तो यहाँ पर आपका हो जाएगा मैं आप पर श्रद्धा रखता हूँ, ये आपका शुद्ध होगा।
है ना, श्रद्धा भक्ति आदि के साथ करना क्रिया उपयुक्त नहीं होती है, बल्कि रखना क्रिया सटीक रूप से आपकी प्रयोग की जाती है। विकल्प नंबर यहाँ पर सी नंबर आपका हो जाएगा। चलिए यहाँ पर नमस्ते, यहाँ पर देखिए जवाब देते रहिए, कमेंट करते रहिए। इनमें कौन सा वाक्य शुद्ध है, यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, इनमें से कौन सा हमारा वाक्य जो है शुद्ध है, ठीक है ना। यहाँ पर आपको बताना है इनमें से कौन सा वाक्य हमारा शुद्ध है। सीता ने यह कहा, सीता ने यह कही, सीता यह कही, सीता ये कहा, है ना। सोलह नंबर में देखिए जवाब क्या होगा, तो यहाँ पर आपका शुद्ध हो जाएगा सीता ने ये कहा, सीता ने यह कहा, विकल्प नंबर आपका ए नंबर हो जाएगा। निम्नलिखित शब्दों में से एक स्त्रीलिंग देखिए आपको बताना है, इसमें स्त्रीलिंग शब्द हमारा कौन सा है, है ना। स्त्रीलिंग देखिए आपको बताना इनमें शब्द हमारा कौन सा होगा सत्रह नंबर में। तो देखिए यहाँ पर जो आपका डोर लिखा हुआ है ना, डोर याद रखेंगे, डोर कई बार पूछा गया, डोर आपका एक स्त्रीलिंग शब्द होता है। इसके अलावा आपका जो धागा है, रस्सा है, है ना, रस्सी है, रस्सा सूत, ये सब आपके पुल्लिंग शब्द होते हैं। डोर आपका स्त्रीलिंग में आता है, कई बार परीक्षा में पूछा गया है। कवि शब्द का बहुवचन क्या होगा, सिंपल प्रश्न है, कवि शब्द का बहुवचन क्या होगा, तो कवि शब्द का बहुवचन आपको बताना है। यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा कवियों होगा, कवियां नहीं होगा, कवियों होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर आपका बी नंबर बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। क्रिया का आधार सूचित करने वाला कारक कौन सा होता है? देखिए क्रिया का आधार सूचित करने वाला कारक आपका अधिकरण कारक होता है, याद रखेंगे। विकल्प नंबर यहाँ पर आपका सी नंबर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट प्रश्न हमसे पूछा गया है, निम्न सब में त्रुटि नहीं है उसका चयन करिए, किसमें त्रुटि नहीं है? तो इसमें अगर हम बात करते हैं आपका बीस नंबर में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो आपका लिखा हुआ है ना विकल्प नंबर डी, ध्यान से देखिए, ये लिखा हुआ है छत्र छाया, जैसे बोलते नहीं है तो छत्र च छाया, इस तरीके से आपका लिखा जाता है और यही आपका शुद्ध वर्तनी है, बाकी सब आपके गलत थे। और इसी प्रकार इक्कीस नंबर में देखिए अहिल्या है, कौशल्या है, युधिष्ठिर है, तो अहिल्या तो अहल्या होता है ना शुद्ध, ये वाला सही होगा। इक्कीस नंबर में आपका सी नंबर बिल्कुल वर्तनी की दृष्टि से क्या होगा, सही होगा। कौशल्या में, कौशल्या में ये वाला सा नहीं बनता, ये वाला बनता है। चलिए पत्र शब्द का यहाँ पर आपको बताना है अर्थ नहीं होता है, पत्र, पत्र शब्द का अर्थ नहीं होता है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा लेख नहीं होता है, पत्ता होता है, चिट्ठी होता है, पंख भी होता है, बट लेख हमारा नहीं होता है। राइट आंसर आपका क्या होगा, डी नंबर हो जाएगा। चलिए अगला देखिए, दूसरा टेस्ट लगा रहे हैं, तिरंगा में कौन सा समास है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तिरंगा में समास बताइए कौन सा होगा, तिरंगा में समास कौन सा होगा, आसान प्रश्न कह सकते हैं, है ना, सबसे आसान प्रश्न कह सकते होगा। और देखिए यहाँ पर पहले नंबर का आप देखिए जवाब देना है और कमेंट देखिए करा करते रहिए सभी लोग। और तिरंगा में यहाँ पर देखिए तिरंगा में संख्यावाचक प्रयोग हो रहा है ना, तो द्विगु समास होगा, बिल्कुल सही है, बी नंबर हो जाएगा। निम्न में से कर्मधारय समास का देखिए उदाहरण बताना यहाँ पर कौन सा होगा, है ना। कर्मधारय देखिए ये वाला।
प्रिय सखा, है ना, प्रिय सखा में आपका कर्मधारय समास होता है, है ना, कर्मधारय समास होता है। अगर हम आजन्म की बात करते हैं, आजन्म भी देखिए कई बार पूछा गया है, आजन्म भी कई बार पूछा गया है। आजन्म में अव्ययी भाव समास होता है, अव्ययी भाव। सब परिवार में अगर हम बात करते हैं ना, तो जो परिवार के साथ होता है यानी बहुव्रीहि समास होता है, सब परिवार में बहुव्रीहि होता है। कामचोर में होता है तत्पुरुष समास होता है। कामचोर भी कई बार पूछा गया है, कामचोर में कौन समास होता है? तत्पुरुष समास होता है आपका, काम से चोर तत्पुरुष, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अतनु, अतनु का पर्यायवाची देखिए यहाँ पर शब्द बताना है क्या होगा। तो अतनु का पर्यायवाची क्या होता है? कामदेव होता है, मदन होता है, पंचसर होता है, मार होता है, स्मर होता है, मनोभाव होता है, मनत होता है, काफी सारे आपके होते हैं। लेकिन जो यहाँ पर आपका कामदेव देखिए लिखा है ना, बस यहीं से आपका काम हो गया, कामदेव वाला टिक कर दीजिए। प्रचारक, पर, यहाँ सॉरी प्रतारक लिखा हुआ, प्रतारक किसका पर्यायवाची है? देखिए यहाँ पर आपको बताना है प्रतारक किसका पर्यायवाची है। प्रतारक जो है आपका ठग का पर्यायवाची है। विकल्प यहाँ पर जाएगा ए नंबर के साथ। नेक्स्ट देखिए पूछा गया है उथला शब्द का विलोम क्या होगा? उथला का विलोम कई बार पूछा गया है, उथला का विलोम आपका होगा गहरा होगा। बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न देखिए आपसे पूछा गया है, यहाँ पर देखिए बताना आविर्भूत का सही विलोम शब्द क्या होगा? तो इसका होता है तिरोभूत होता है, याद रखेंगे तिरोभूत होता है। ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। आविर्भूत का सही विलोम क्या होता है? तिरोभूत होता है। जामुन का तत्सम रूप क्या होगा? देखिए जामुन, जामुन का पूछा गया है तो जामुन एक तद्भव शब्द आपका होता है, लेकिन इसका तत्सम पूछा गया ना, तत्सम इसका जम्बू होता है। क्या होता है? जम्बू होता है। आगे बढ़ते हैं, सिंगार का तत्सम शब्द क्या होगा? सिंगार का देखिए, सिंगार में देखिए इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है, एक इसमें बड़ा कंफ्यूजन होता है श्रृंगार और एक इसमें, है ना, तो हमने कई बार बताया है। चलिए यहाँ पर देखिए जवाब देना है, आठ नंबर का आंसर क्या होगा? तो सिंगार का देखिए याद रखेंगे श्रृंगार होता है, है ना, श्रृंगार, इसमें कंफ्यूजन होता है। श्रा तो पूरा श्रा ऐसे नहीं बनता, ये सिर्फ इतना बनता है, इतना, जैसे यहाँ पे देखो बना हुआ है, बस ये डंडा यहाँ नहीं लगता है, तो विकल्प यहाँ पर सी होगा। आठ नंबर का क्या होगा? आठ नंबर का सी होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, गवीश में प्रयुक्त संधि का नाम क्या होगा? गवीश में देखिए संधि के बारे में पूछा गया है, तो यहाँ पर जवाब देख लेते हैं। नौ नंबर का देखिए, देखिए गवीश में आपका क्या होगा? गवीश का संधि विच्छेद करेंगे ना तो आपका क्या होता है? देखिए गवीश का अगर हम संधि विच्छेद करते हैं तो गो, है ना, गो प्लस ईस होता है, गो प्लस ईस होता है, गो प्लस ईस आया है ना, तो यदि यहाँ पर अगर हम ए आई ओ आता है और यहाँ पर अयादि संधि होगा, यहाँ पर अयादि संधि होगा, है ना, यहाँ पर अयादि संधि का एग्जाम्पल है आपका ये। चलिए आगे बढ़ते हैं, स्वर संधि का देखिए उदाहरण बताना, यहाँ पर क्या होगा स्वर संधि का। तो यहाँ पर आपका देखिए स्वर संधि होती क्या है, जहाँ दो स्वरों के मेल से विकार उत्पन्न होता है वहां पर आपकी स्वर संधि होती है, ठीक है ना। यहाँ पर राइट आंसर बताना है क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए आपका हो जाएगा अन्वय। अन्वय में क्या है आपका, यहाँ पर स्वर संधि का एग्जाम्पल है।
अनुवय, इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या हमारा आएगा? अनु प्लस आई आएगा, अनु प्लस यहाँ पर आई आएगा, ठीक है ना, अनु प्लस आई आएगा। यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर। आगे बढ़ते हैं, जिस व्यक्ति पर, जिस व्यक्ति पर अभियोग लगाया गया हो, है ना, जिस व्यक्ति पर अभियोग लगाया गया हो, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, ग्यारह नंबर का आंसर क्या होगा? जिस व्यक्ति पर अभियोग अभियोग लगाया गया हो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम अभियुक्त कहते हैं। क्या कहते हैं? अभियुक्त कहते हैं। सी नंबर हो जाएगा। रास्ते में खाने वाली भोज्य सामग्री को क्या कहते हैं? देखिए रास्ते में खाने वाली जो भोज्य सामग्री होती है उसके लिए आपको बताना एक शब्द क्या कहते हैं, तो याद रखेंगे उसे हम पाथे कहते हैं। क्या कहते हैं? पाथे कहते हैं। और बहुत कम भोजन करने वाले को हम अल्पाहार कहते हैं। कलई खुलना इस मुहावरे का मतलब क्या होता है? कलई खुलना जनरली आप लोगों ने सुना होगा, यानी भेद प्रकट करना, है ना, भेद प्रकट करना होता है कलई खुलने का मतलब। आगे बढ़ते हैं, सच्चाई ज्ञानी पता चलना। हालत पतली होना इस मुहावरे का मतलब क्या होता है? हालत पतली होना इसका मतलब होता है आर्थिक स्थिति क्या है, खराब होना। डी नंबर यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट प्रश्न हमसे पूछा गया है, यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है वाक्यों में क्रिया संबंधित शुद्ध वाक्य आपको बताना है। यहाँ पर देखिए शुद्ध वाक्य आपको बताना है। हाँ बिल्कुल, भेद खुलना बिल्कुल सही है, शिखा बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। देखिए यहाँ पर आपको बताना है, कमेंट देखिए और भी लोग करते रहिए, है ना, कमेंट काफी लोग कम ही लोग कर रहे हैं। निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया संबंधित शुद्ध वाक्य बताइए। पंद्रह नंबर में क्या होगा, है ना, यहाँ पर देखिए जवाब हमारे बीच आ चुका है। पंद्रह नंबर का जवाब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर वह सोते सोते जाग पड़ा, है ना, वह सोते सोते जाग पड़ा, यही आपका शुद्ध है। विकल्प नंबर यहाँ पर ए नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाए। कौन सा वाक्य सही है, देखिए सोलह नंबर में बताना है कौन सा वाक्य सही है। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर बैल और बकरी घास चरते हैं ना, बस हो गया। बैल और बकरी घास चरती है नहीं, बैल और बकरी घास चरते हैं, विकल्प नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा। देखिए हाथी का स्त्रीलिंग क्या होगा, ये भी कई बार पूछा गया है। हाथी का स्त्रीलिंग क्या होगा, आसान प्रश्न है। हाथी का क्या होता है, हथनी होता है, याद रखेंगे हथनी होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रजा का बहुवचन क्या होगा, देखिए यहाँ पर आपको बताना है प्रजा का बहुवचन साल आएगा, इसका मतलब यहाँ पर आपका मे और पर चिन्ह आ रहा है, अगले साल आएगा, तो यहाँ पर आपका क्या होगा, हम्म हम्म, यहाँ पर आपका होना चाहिए सी नंबर होना चाहिए, अधिकरण कारक, अधिकरण कारक होगा उन्नीस नंबर का, हाँ बिल्कुल सही है, सी नंबर होगा। निम्न यहाँ पर बताना है किस शब्द की वर्तनी क्या है, अशुद्ध है। देखिए वर्तनी अशुद्ध बताना है, तो यहाँ पर आपका जो छिद्रान्वेषी लिखा हुआ है ना, यही आपका अशुद्ध है, बाकी आपके सब सही है। यहाँ पर आपका हो जाएगा बी नंबर, है ना, बीस नंबर का बी नंबर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। इसका यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो वेसी लिखा है ना, यहाँ पर ये वाला सा बनता है, है ना, ये वाला, यही अशुद्ध है। मानव मात्र को गीता के महात्म्य से परिचित होना अनिवार्य है। रेखांकित शब्दों को देखिए शुद्ध करना, यहाँ महा महात्म्य लिखा हुआ है, इसको आपको शुद्ध करना है। तो यहाँ पर देखिए आंसर क्या होगा, देखिए बस इसका शुद्ध क्या होगा, यहाँ पर जो ता बना है ना, आधा ता बना दीजिए। आधा ता देखिए कहाँ बना हुआ है, कहीं बना हुआ है, यहाँ पर बी होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा, बी नंबर आपका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न देखिए बताना है, सैंधव का आशय निम्न में से कौन नहीं है। देखिए सैंधव का आशय निम्न में से कौन सा नहीं है, बाईस नंबर में देखिए जवाब देना है। तो सैंधव का जो आशय होता है आपका, है ना, देखिए यहाँ पर नमक तो है, घोड़ा भी है, समुद्र भी है, यहाँ पर सोना नहीं होगा, है ना, सोना का इससे कोई संबंध ही नहीं होता है। तो विकल्प नंबर यहाँ पर राइट आंसर आपका यहाँ पर आपका यहाँ पर हो जाएगा सोना। इक्कीस नंबर का देखिए जवाब बताया जा रहा है। देखिए इक्कीस नंबर का सी नहीं होगा, महात्म्य में बड़ा माँ बनता है, बड़ा हा बनता है और छोटा आधा ता और आधा माँ और या, यही वाला सही है, है ना। इक्कीस नंबर में कंफर्म है, इक्कीस नंबर का आपका बी नंबर ही होगा। महात्म्य में होता है महा, है ना, बाकी सही है, छोटा माँ नहीं होता है, बड़ा माँ होता है। इक्कीस नंबर का आपका बी वाला होगा। चलिए देखिए वर्तनी के जो प्रश्न होते हैं ना, लगता आपको बहुत है, लेकिन अब देखिए अहिल्या को अहल्या लिखा जाता है, कई सारे वर्तनी, दरोगा का दारोगा लिखा जाता है, तो काफी सारी चीजें हैं, है ना। वर्तनी वाले प्रश्नों को एक बार अगर आप पढ़ लेंगे तो आपके काफी सारे सही हो जाना। आपसे पूछा गया है यहाँ पर देखिए पूछा गया है कूप मंडूक में किस समास की योजना है, है ना। देखिए कूप मंडूक में आपको समास बताना है, कई बार प्रश्न पूछा गया है। तो देखिए कूप मंडूक का मतलब होता है कि जिसका ज्ञान सीमित हो, है ना, जिसका ज्ञान सीमित हो, इसका मतलब यहाँ पर समास आपका होगा बहुव्रीहि समास होगा, जो कि ए नंबर वाला बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए पूछा गया है। चलिए कमेंट करते रहिए सभी लोग, जो लोग बाद में आ रहे हैं वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। गुरुदेव शब्द में देखिए यहाँ पर आपको समास बताना है क्या होगा, गुरुदेव, है ना। तो गुरुदेव समास, गुरुदेव में आपका होगा कर्मधारय समास। ये भी हमने इसके पहले कई बार कराया है, ठीक है ना, ये प्रश्न हमने कई बार कराया है। यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, विकल्प नंबर यहाँ पर आपका देखिए गुरुदेव का मतलब देव के समान गुरु, है ना, देव के समान गुरु होता है इसका समास विग्रह। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर जाएगा आपका डी नंबर के साथ। और इसके अलावा चरण कमल, परमानंद, है ना, ये भी हमारे सारे के सारे शब्द हमारे कर्मधारय समास में आपके आते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए पूछा गया है कलश का पर्याय, कलश का पर्यायवाची बताना क्या होगा। तो देखिए कलश का जो पर्यायवाची आपका होता है, है ना, इसका क्या होता है, कुंभ होता है। क्या होता है, कुंभ होता है। विकल्प नंबर राइट आंसर आपका हो जाएगा। अन्य पर्यायवाची आपके घड़ा भी होता है, गगरा भी होता है, है ना, काफी सारे होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए जो जल और पात्र लिखा हुआ है, है ना, ये आपके होते हैं किसके पर्यायवाची होते हैं। देखिए जल पानी का होता है, है ना, जल जो है पानी का पर्यायवाची होता है, पात्र जो होता है बर्तन का होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर देखिए आपको बताना है ओग शब्द का पर्यायवाची क्या होगा। ओग शब्द का पर्यायवाची क्या होगा, देखिए जवाब देना है। तो ओग शब्द जो होता है ये किसका पर्यायवाची है? आपका ढेर का। याद रखेंगे कि पेपर में कई बार आया है प्रश्न ये, ढेर का पर्यायवाची क्या होता है? ओग होता है। राइट आंसर आपका यहाँ पर ए नंबर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रवृत्ति का विलोम क्या होगा? देखिए प्रवृत्ति का विलोम आपको बताना है। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, फोर नंबर का ये होगा। प्रवृत्ति का देखिए विलोम बताना है। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या होगा? प्रवृत्ति का निवृत्ति होगा, विकल्प नंबर सी होगा। आगे देखते हैं। त्रसा, त्रसा शब्द का सही विलोम क्या होगा? तो त्रसा का विलोम होता है तृप्ति होता है। कई बार ये भी पूछा गया है। निम्नलिखित में से देखिए तत्सम शब्द आपको बताना, तत्सम शब्द आपको बताना है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या होगा? देखिए तत्सम ऑप्शन दिए गए हैं दही, जीर्ण, गयंद, गाहक, है ना। तो यहाँ पर देखिए जो आपका तत्सम शब्द होगा यहाँ पर आपका, यहाँ पर आपका जीर्ण हो जाएगा, ठीक है ना। जीर्ण क्या तत्सम हो जाएगा। और जीर्ण का तद्भव होता है झीना, क्या होता है? झीना होता है, याद रखिएगा झीना, ठीक है ना। इसका तद्भव हमारा झीना होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गयंद का मतलब हाथी होता है और दही और जो आपके यहाँ पर ग्राहक होना चाहिए, ग्राहक लिखा हुआ है, तो दही और ग्राहक आपके क्या है? तद्भव है। आगे बढ़ते हैं। सिंह शब्द का तत्सम क्या होगा? हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। हाँ बिल्कुल बड़ा हाथी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए देखिए यहाँ पर आपको बताना है सिंह शब्द का तत्सम रूप क्या होगा, सिंह का। तो सिंह का तत्सम हमने कई बार कराया है, यहाँ पर सरंग होगा, कौन सा सरंग होगा? यहाँ पर आपका सी वाला होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए आपको बताना है द्वावपि, है ना, थोड़ा देखिए हल्का सा वैसा लिखा हुआ है, आप समझ जाइए। द्वावपि लिखा हुआ है और आपको यहाँ पर बताना है इसका संधि विच्छेद क्या होगा। तो देखिए दो प्लस अपि होगा ना, दो प्लस अपि बराबर क्या होगा आपका? द्वावपि होगा। यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा, विकल्प नंबर यहाँ पर आपका हम्म, आयात संधि है, यहाँ पर आपका ए बी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर आपको बताना है मात्रानंद, मात्रानंद का संधि विच्छेद क्या होगा? यहाँ पर देखिए जवाब देना है क्वेश्चन नंबर टेन में क्या होगा, तो यहाँ मात्र प्लस आनंद होगा, मात्र प्लस आनंद, यानी यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए होगा। यहाँ पर यण संधि है आपकी, मात्र प्लस आनंद। परंपरा से चली आ रही बात के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द क्या होगा? हाँ यहाँ पर देखिए बताना है परंपरा से चली आ रही बात के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द क्या होगा, तो यहाँ पर आपका होता है अनुश्रुति, है ना, विकल्प नंबर यहाँ पर डी होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, कव्वाली में शब्द में कौन सा लिंग होगा? तो कव्वाली शब्द हमेशा याद रखिएगा ये आपका स्त्रीलिंग होता है, स्त्रीलिंग में आता है, विकल्प आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है, बी होगा। यहाँ पर देखिए पूछा गया है काट मार जाना, है ना, काट मार जाना के अर्थ क्या होता है? तो काट मार जाना एक मुहावरा है और इसका मतलब होता है आश्चर्यचकित हो जाना। विकल्प यहाँ पर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। देखिए ये प्रश्न हमने इसके पहले टेस्ट में कराया था, जैसे नागनाथ वैसे, है ना, लोकोक्ति को देखिए पूर्ण करना है, तो यहाँ पर आपने सुना होगा जैसे नागनाथ वैसे सांपनाथ, है ना, विकल्प यहाँ पर ए आपका हो जाएगा। चलिए, जिसका अर्थ होता है सबका एक जैसा होना। राजा ने चोर को मृत्युदंड की सजा दी, वाक्य में से क्या त्रुटि है? यहाँ पर देखिए त्रुटि बताना है, तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर देखिए होना चाहिए, राजा ने चोर को मृत्युदंड दिया, है ना, राजा ने चोर को मृत्युदंड दिया। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? विकल्प नंबर यहाँ पर सजा दी, यही वाला क्या है आपका गलत है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का यहाँ पर देखिए चयन करना है। हाँ बिल्कुल सही है, यहाँ पर देखिए शुद्ध वाक्य का चयन करना है। भारत में, है ना, भारत में अनेक जातियां हैं, इसका मतलब यहाँ पर सी वाला बिल्कुल करेक्ट आपका हो जाएगा। नेता का स्त्रीलिंग रूप विकल्पों में से कौन सा है? देखिए नेता का स्त्रीलिंग आपको बताना है, विकल्पों में से कौन सा है। आपके विकल्प दिए गए हैं नेतृत्व, नेत्री, नेता, नेतानी, है ना। तो यहाँ पर आपका क्या होगा? यहाँ पर आपका नेत्री हो जाएगा, नेता का नेत्री। चलिए आगे बढ़ते हैं, दाता का दात्री, धाता का धात्री। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, निम्न में से बंधु शब्द का बहुवचन रूप कौन सा होगा? तो देखिए बंधु का बहुवचन रूप आपका होता है बंधु वर्ग होता है। बंधु वर्ग कहाँ है? विकल्प नंबर यहाँ पर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। आए राकेश, यहाँ पर देखिए बताना है, यहाँ आओ, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो वैसे भी आपको यहाँ पर कंफर्म हो गया होगा, संबोधन साइन लगा हुआ है, तो यहाँ पर संबोधन वाला आपका कारक हो जाएगा। वर्तनी की दृष्टि से देखिए यहाँ पर शुद्ध शब्द बताना है, शुद्ध क्या होगा? तो वर्तनी की दृष्टि से यहाँ पर आपको जो नरक लिखा हुआ है यही आपका शुद्ध होगा, सिंपल प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए पूछा गया, इसमें से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा होगा 21 नंबर में? तो इसमें आपका अशुद्ध वाला पूछा गया, देखिए कौतूहल है ना, और कौतू 21 नंबर, हाँ यहाँ पर देखिए आपको बताना है अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना क्या होगा। 21 नंबर का देखिए जवाब हमारे बीच आ चुका है और डी डी नंबर बिल्कुल सही है, पौराणिक होता है, है ना, यही आपका छोटी के मंत्रा यहाँ पे लगता है आड़ा पे, यहाँ पर आपका हो जाएगा। आयत का अनेकार्थी शब्द क्या होगा? तो आयत का होता है आपका विशाल होता है, चिन्ह होता है, निशान होता है, लंबा होता है, विस्तृत होता है। तो विकल्प यहाँ पर आपका बी हो जाएगा। चलिए बारह सिंगा में समास देखिए आपको बताना है, बारह सिंगा में समास कौन सा होगा? चलिए यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, बारह सिंघा में राइट आंसर क्या होगा? हाँ बारह सिंघा में देखिए समास आपको बताना है कौन सा होगा। देखिए पहले नंबर के यहाँ से स्टार्ट है, अब आपका बाईस नंबर तक हो चुके थे और यहाँ पर जवाब दिया गया है बारह सिंघा। बारह सिंघा में बारह सिंघों वाला है ना, कोई विशेष जानवर की बात हो रही है तो यहाँ पर भी आपका आंसर होगा बारह बहुब्रीहि समास होगा, बहुब्रीहि होगा। समास विग्रह और उनके भेद की जानकारी दे रहे प्रस्तुत वाक्य में रिक्त स्थानों की पूर्ति के लिए सही विकल्पों का चयन करना है। देखिए देशभक्ति का समास विग्रह यहाँ पर भरना है और समास विग्रह का भेद है। यहाँ पर देखिए दो चीजें आपसे पूछी गई है, तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या होगा? देशभक्ति का समास विग्रह होता है देश के लिए भक्ति होता है। क्या होता है? देश के लिए भक्ति होता है, के लिए लगा है, तो यहाँ पर कौन सा है? समास विग्रह। समास विग्रह का भेद कौन सा है? संप्रदान आपका तत्पुरुष है। विकल्प यहाँ पर आपका क्या होगा? डी नंबर बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दुष्ट का पर्यायवाची नहीं है? देखिए यहाँ पर आपको बताना है दुष्ट का पर्यायवाची नहीं है, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा खल, खलक, अधम, ये तो होता है है ना। यहाँ पर आपका खलक नहीं होता है। हाँ, खलक दुष्ट का पर्यायवाची नहीं है, खलक संसार का होता है। ये पर्यायवाची किसका है? ये पर्यायवाची आपका संसार का होता है, ठीक है ना। संसार का पर्यायवाची खलक होता है, इसलिए बी होगा। इनमें से एक रसा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। देखिए यहाँ पर बताना रसा का पर्यायवाची शब्द है, यहाँ पर कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर आपको जो यहाँ पर लिखा हुआ है ना तमिस्त्रा, है ना, तो विकल्प आपका यहाँ पर डी होगा। राइट आंसर आपका हो जाएगा डी नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। उस कृपण व्यक्ति के चर्चे दूर दराज तक होने लगे, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब देना है। पाँच नंबर का आंसर क्या होगा? उस कृपण व्यक्ति के चर्चे दूर दराज तक होने लगे, तो यहाँ पर आपका जवाब क्या होगा, है ना। कृपण शब्द का विलोम होता है दोस्तों दानी, बस हो गया, दानी होता है। और अर्पण का विलोम ग्रहण होता है, अर्पण का विलोम ग्रहण होता है। सूरवीर का, सूरवीर का विलोम कायर होता है, ठीक है ना। यहाँ पर आपका भी होगा। महात्मा शब्द का देखिए सही विलोम बताना है, पेपर में कई बार पूछा जा चुका है। तो महात्मा का विलोम होता है दुरात्मा, विकल्प यहाँ पर सी होगा। निम्नलिखित शब्दों में से अर्ध तत्सम शब्दों को यहाँ पर देखिए पहचानना है। सेवन नंबर में क्या होगा, है ना, अर्ध तत्सम देखिए पहचानना है। यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए जो आपका दही लिखा हुआ है ना, दही, यही आपका अर्ध तत्सम हो जाएगा। विकल्प यहाँ पर आपका हो जाएगा बी नंबर वाला हो जाएगा। मेढक का तत्सम रूप क्या होगा, देखिए मेढक का भी कई बार हमने बताया है। मेढक का तत्सम रूप मंडूक होता है, कई बार एग्जाम में ये भी पूछा गया है, याद रखेंगे। न्यून का देखिए संधि विच्छेद क्या होगा, नाइन, नाइन नंबर में देखिए बताना है। हाँ बिल्कुल, देखिए कमेंट हम सभी के देख रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब दिया जा रहा है। नाइन नंबर का देखिए जवाब क्या होगा, न्यून का संधि विच्छेद क्या होगा, इसका होगा नी प्लस ऊन होगा, नी प्लस ऊन कहाँ पे लिखा हुआ है, विकल्प नंबर यहाँ पर डी बिल्कुल सही आंसर होगा। और ये यण संधि का उदाहरण आपका हो जाएगा, यण संधि है नी प्लस ऊन। चलिए आगे बढ़ते हैं। वाणी प्लस औचित्य, देखिए वाणी प्लस औचित्य का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो वाणी और वाचित से आपका क्या मिलकर बनता है, वाणी औचित्य बनता है, यानी यहाँ पर आपका आंसर पहला वाला ही आपका बिल्कुल सही होगा। हाँ जय हिंद, बिल्कुल जय हिंद। यहाँ पर देखिए बताना जिसके पास कुछ ना हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा, जिसके पास कुछ भी नहीं होता है उसके लिए एक शब्द आपको बताना है। यहाँ पर आंसर क्या होगा, हाँ यहाँ पर देखिए अकिंचन होता है, जिसके पास कुछ नहीं होता है उसके लिए अकिंचन एक शब्द यूज करते हैं। जो कुछ करने में सक्षम नहीं होता है, है ना, उसे हम अक्षम कहते हैं, ठीक है ना, अक्षम कहते हैं, अक्षम। और अज्ञानी जो कुछ ना जानता हो, असमर्थ जो सामर्थ्य ना हो जिसके अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो बहुत मंद गति से कार्य करता हो उसके लिए एक शब्द क्या प्रयोग करेंगे, जो बहुत मंद गति से कार्य करता हो तो उसके लिए जो प्रयोग करते हैं मंथर, यानी यहाँ पर ए हो जाएगा। कागजी घोड़े दौड़ाना मुहावरे का मतलब क्या होता है, देखिए यहाँ पर आपको जवाब देना है, कागजी घोड़े दौड़ाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? इसका मतलब होता है व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना, है ना, व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना, इसका यही मतलब होगा। बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर आपकी कुछ लोकोक्तियाँ हैं और उनके अर्थ दिए गए हैं और इनमें से गलत अर्थ वाली लोकोक्ति का चयन करिए। देखिए मुहावरा हमारा वाक्यांश होता है, लोकोक्ति हमारा वाक्य होता है। एक बार डिफरेंस ही पूछ लिया गया था और यहाँ पर देखिए आपको बताना है, यहाँ पर गलत अर्थ वाली लोकोक्ति का यहाँ पर चयन करना है। चौदह नंबर में क्या होगा? तो देखिए आगे नाथ ना पीछे पगहा, बंधन इन सही है। तीन तेरह होना, है ना, तीन तेरह होना इसका मतलब होता है तितर बितर होना, लेकिन यहाँ पर संगठित दे रखा है जो कि गलत है और यहाँ पर बी बिल्कुल करेक्ट आपका हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य यहाँ पर अशुद्ध है? हाँ, तितर बितर होना बिल्कुल बात सही है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। इसमें से आपको बताना है कौन सा वाक्य अशुद्ध है पंद्रह नंबर में। तो देखिए यहाँ पर अगर हम अशुद्ध की बात करते हैं तो यहाँ पर आपका होना चाहिए, है ना, यहाँ पर राम ने सांप देखा और भाग गया। यहाँ पर आपका देखिए होना चाहिए राम, राम सांप देखकर भाग गया, है ना, राम सांप देखकर भाग गया, ये आपका होना चाहिए तो शुद्ध होता, इसलिए आपको ये गलत हो जाएगा। निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा वाक्य यहाँ पर शुद्ध है? सोलह नंबर पे अगर हम शुद्ध की बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए विद्या श्रेष्ठ, यही आपका शुद्ध है, विकल्प यहाँ पर आपका सी होगा, सी नंबर बिल्कुल करेक्ट आपका हो जाएगा। दिए गए पर्याय, पर्यायों मतलब पर्यायवाची में बताना स्त्री लिंग शब्द यहाँ पर कौन सा है। स्त्रीलिंग देखिए शब्द आपको बताना है तो यहाँ पर आपका जो प्रकृति लिखा हुआ है ना, ये भी प्रश्न कई बार पूछा गया, प्रकृति आपका क्या होता है, यही आपका स्त्रीलिंग है। चलिए देखिए दुपट्टा, फुलका, हीरा, ये सब आपके पुल्लिंग के अंतर्गत आपके आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सदैव बहुवचन में प्रयोग होता है? हालांकि इसको हमने दो तीन से तीन बार टेस्ट में कराया है। इसमें देखिए प्राण शब्द है आपका, है ना, प्राण शब्द है जो सदैव बहुवचन प्रयुक्त होता है। आंसू हो गया, दर्शन हो गया, ये हस्ताक्षर हो गया, ये सब हमारे सदैव बहुवचन में प्रयोग होने वाले हैं। यहाँ ताले की चाबी है, रेखा रेखांकित में कौन सा कारक होगा? हाँ बिल्कुल सही था, सत्रह नंबर का सी। उन्नीस नंबर का देखिए बताना है, यह ताले की चाबी है, रेखांकित में कौन सा कारक है ताले? देखिए यहाँ पर उन्नीस नंबर में क्या होगा, यहाँ पर आपका संप्रदान कारक होगा, है ना, संप्रदान कारक होगा, बिल्कुल सही आंसर होगा। देखिए यहाँ पर हम्म देखिए यहाँ पर देखिए वैसे संबंध कारक है, लेकिन संबंध कारक तो आपका दिया नहीं गया है, तो फिर हम संप्रदान मान लेंगे, है ना। वैसे रियल में इसका आंसर आपका होना चाहिए था संबंध कारक, बट वो है नहीं तो संप्रदान को फिर लगा देंगे। यहाँ पर देखिए बताना है भग्गू सेठ तो बहुत ही दुष्चरित्र व्यक्ति है, रेखांकित शब्द की वर्तनी बताना है। तो यहाँ पर देखिए आपका हो जाएगा दुष्चरित्र, ये वाला होगा, है ना, छोटा हो के मंत्र लगती है में। आगे बढ़ते हैं, वर्तनी की दृष्टि से इनमें से कौन सा अशुद्ध शब्द है? यहाँ पर देखिए बताना है इनमें से कौन सा अशुद्ध शब्द है इक्कीस नंबर में। तो इक्कीस नंबर में यहाँ पर आपका अशुद्ध बताना है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सी नंबर, भास्कर। भास्कर क्या होगा, बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हमसे पूछा गया है, कर का अर्थ टैक्स होता है, कर का अर्थ क्या होता है, टैक्स होता है, तो कर का अन्य अर्थ क्या होगा, है ना, यहाँ पर देखिए बताना है। कर का अर्थ टैक्स होता है, एक अनेकार्थी शब्द है, और कर के अन्य अर्थ भी होते हैं, जैसे आपका हाथ हो गया, किरण हो गया, ओला हो गया, और सूंड भी होता है। तो यहाँ पर विकल्प में सूंड दिया गया है, डी नंबर आपको टिक कर देना है। नेक्स्ट क्लास में अभी टेन थर्टी पे आपकी होगी।
करंट अफेयर्स की होगी और ये टाइमिंग दस बजे आपकी डेली अब हिंदी चलेगी, साढ़े दस बजे आपकी करंट अफेयर्स, तीन बजे आपकी चलेगी साइंस की, साढ़े तीन बजे यूपीजी के, आठ बजे आपकी चलेगी कॉन्स्टिट्यूशन पॉलिटी और इसके बाद साढ़े आठ बजे आपकी चलती है ग्रामीण प्रवेश, रात को दस बजे मैथ। इस समय टोटल Manoj Study Centre में सेवन क्लासें आपको मिल रही हैं। चलिए धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम। जो लोग बाद में जुड़े थे वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं सेवन।